केंदर सरकार ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के नित्रित्व में देश हित में किये अभूत पुर्व काम सरकारी योजनाओं एवं सेवाओं का लाब ओनलाइन जंता तक पहुचा कर किया भ्रष्टा चार को खतम जीन भाश्पा के जिलाध्यक्ष अमरपाल राना ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के नित्रित्व में केंदर सरकार देश हित में शानदार काम कर रही है उनके नित्रित्व में पिछले एक वर्ष के दोरान कई अभूत्पूर्व काम हुए हैं जिससे भारत का गोरफ दुनिया भर में बढ़ा है और दुनिया के शक्तिशाली देशों ने भी भारत की टाकत का लोहा माना है जिला अध्यक्ष के यह बात स्थानिय लोक निर्मान विश्राम ग्रह में एक पत्रकार वारता को संभोधित करते हुए कही उन्होंने कहा कि भाज़पा की केंदर सरकार ने देश हित में पिछले एक वर्ष के दोरान धारा 370 खतम करने, तीन तलाक कानून को निरस्त करने और राम मंदर के निर्मान का मार्ग प्रारस्त करने जैसे अनेक कार्यक किये हैं सरकार द्वारा अनेक जन कल्यानकारी योजनाई लागू की है, उनकी जानकारी जनता तक पहुचाने के लिए जिले में विशेश जागरुकता अभ्यान चलाया जाएगा उन्होंने कहा कि एक बूत पर दो कार्यकरताओं की ड्यूटी निर्धारित की जाएगी, अधिक कार्यकरताओं की ड्यूटी इसलिए नहीं लगाई चार रही है ताकि करोना वाइरस के संक्रमन की संभावना को खतम किया जा सके सरकार की कल्यांकारी योजनाओं एहव मुनितियों को जनजन तक पहुंचाने के दिए पर ठीप बूत 25-25 लोगों का WhatsApp बनाया जैएगा इन ग्रूपों में तमाम परकार की कल्यानकारी योजनाओं को डाला जाएगा ताकि अधिकादीक लोग इन योजनाओं की जानकारी हासिल कर लाब ले सके उन्होंने कहा कि केंद्र एहम हर्याना सरकार सभी वर्गों के उत्थान के लिए अच्छा कारिय कर रही है ये पांस परकार का हमने संपरक करना है इसमें पहला व्यक्तित संपरक है जो हम दो दो एक बूठ से बई करोना का ध्यान रखते हुए ज़्यादा कारेकरता निकले एक बूठ पे हमारे दो कारेकरता जाएंगे और दो कारेकरता ही पत्र घर कर हमारे तार्गेट मिला गे एक पे सो घरों में ये तार्गेट हमने पहुंचाना है और दूसरी दुबार से एक उस बूत पे पत्शीश पत्स का वैटसप गुरूप बनाकर उसके मेद्धम से यानि डिजिटल संप्रक यह हमने करना है और एक हमने उसके बाद आपस में समाद के मेद्धम से उनको आगे पह देंगे और इसी को हम जोने बूस सतर तक लेकर और आमजन मानस तक परदेश की और देश की जमारी उपलब दिया है वो लेकर जाएंगे वर्ष 2022 तक किसानों की आये दोगुनी करने का लक्षन इर्धारित किया गया है संभवत इस लक्ष को प्राप्त किया चाएगा उन्होंने कहा कि फिलहाल कोविड-19 का प्रकॉप चल रहा है इस वाइरस को दुनिया के लगभग सभी देशों पर प्रतिकूल प्रभाव पड प्रभाव अन्य देशों की तुलना में काफी कम रहा है उन्होंने कहा कि करोना वायरस को हराने के लिए सरकार को चन्ता का भी पूरा सहयोग मिल रहा है निश्चित तोर पर करोना वाइरस की हार होगी उन्होंने कहा कि केंदर सरकार ने देश की अर्थ विवस्ता को मजबूत करने के लिए 20 लाग करोड रुपे की राशी विभिन शेत्रों के लिए दी गई है इस राशी से उध्योग क्रीशी लगूत द्योगों को काफी फायद देखे प्रधानमंति जी ने के जो चाइनी के बारे हम कहा है कि देश को आतम निरबर मनाना है आतम निरबर जब हम होंगे तो अपने आप एटोमेटिक हमारी अनेक समस्चाएं खतम हो जाएंगी और इसमें जो है ना ये चाइनी की जो धंकी थी उससे भी आप मैंने देख बिल्कुल ठीक है लिए इसका जो मोदी जी ने पिछे भी आपने सुना होगा आप मन की बात में भी के इसमें जो है ना मार्थिक नीति को पर लाने के लिए आतम निरबर तासे इसमें का मुझो करेंगे उससे जो अनिस्चे लाब मिलेगा में इसको और जो है ना हमारे इस इसमें कोराना के लिए 20 लाग का पैकेज इसमें लिखा है इसमें दिया है मोदी जी ने उससे तो फिराक उपर आएगा आपकी जीटीपी इस अफसर पर संधीब गोस्वामी पुर्शोतम शर्मा मनीश और बबलू समीर भाजपा के कई पदादिकारी मोजूद रहे खबर तहलका के लिए जीन से वेखाराने की रिपोर्ट